हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। इस चैनल पर आपको राजस्थान जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का आकलन कर सकते हैं। स्टूडेंट, ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई है। साथ ही साथ इस टॉप क्वेश्चन सीरीज से आपके क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो स्टूडेंट, इस चैनल पर हम टॉपिक वाइज क्वेश्चंस के माध्यम से संपूर्ण टॉपिक को कंप्लीट करते हैं। तो स्टूडेंट, आज हमारा जो टॉपिक है राजस्थान की कला संस्कृति से राजस्थान के प्रमुख त्यौहार के बारे में टॉपिक होने वाला है। यानी कि हम आज राजस्थान के जो प्रमुख त्यौहार है उनके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाए। तो स्टूडेंट, चलते हैं आज के हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो राजस्थान के प्रमुख त्यौहार से होने वाला है। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, बछड़े की पूजा की जाती है। हमसे ये पूछा गया है कि बछड़े की पूजा कौन से दिन की जाती है। तो स्टूडेंट, हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए गणेश चतुर्थी को, ऑप्शन बी बछबारस को, ऑप्शन सी महाशिवरात्रि को, ऑप्शन डी है जन्माष्टमी को। स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही आंसर है ऑप्शन बी बछबारस को बछड़े की पूजा की जाती है। अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर पता है तो आप कमेंट के माध्यम से उनके आंसर दे सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, राजस्थान में बाल विवाह दिवस को किस रूप में देखा जाता है? हमसे ये पूछा गया है इस क्वेश्चन में कि राजस्थान में जो बाल विवाह होता है वो कौन से दिन सर्वाधिक होता है। तो हमारे ऑप्शन है, option A Makar Sankranti, option B Gangaur, option C Janmashtami, option D है अक्षय तृतीया। क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है ऑप्शन डी अक्षय तृतीया। राजस्थान में अक्षय तृतीया के दिन सर्वाधिक बाल विवाह होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, किस त्यौहार के साथ मांगलिक कार्यक्रमों का प्रारंभ माना जाता है? हमें ये बताना है कि कौन सा त्यौहार आने के बाद में जो मांगलिक कार्य हैं वह प्रारंभ हो जाते हैं या शुरू हो जाते हैं। हमारे ऑप्शन है option A Deepawali, option B Dev Uthani Gyaras, option C Basanti Navratra, option D Devshayani Ekadashi. Question three में सही आंसर है ऑप्शन बी देव उठनी ग्यारस के साथ साथ मांगलिक कार्यक्रम प्रारंभ हो जाते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, राजस्थानी कहावत के अनुसार त्योहारों का समापन माना जाता है। पिछले क्वेश्चन में हमसे यह पूछा गया था कि कौन से दिन से त्यौहार शुरू हो जाते हैं या मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। इस क्वेश्चन में हमसे यह पूछा गया है कौन से त्यौहार के बाद में त्योहारों का समापन हो जाता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए छोटी तीज, ऑप्शन बी बड़ी Teej, option C Gangaur, option D Akshaya Tritiya.
क्वेश्चन नंबर फोर में सही आंसर है ऑप्शन सी गणगौर। स्टूडेंट, गणगौर का त्यौहार जाते ही त्योहारों का समापन माना जाता है, तभी तो राजस्थान में बोला जाता है कि गणगौर त्योहारों को लेकर डूब जाती है या त्योहारों को लेकर चली जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, जैन संप्रदाय रोट तीज का त्यौहार कब मनाते हैं? हमें यह बताना है जो जैन संप्रदाय है उनका जो त्यौहार है रोट तीज, वह कब मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए भाद्रपद कृष्ण तृतीया, ऑप्शन बी भाद्र शुक्ल तृतीया, ऑप्शन सी आश्विन शुक्ल तृतीया, ऑप्शन डी है श्रावण शुक्ल तृतीया। क्वेश्चन फाइव में सही आंसर है ऑप्शन बी भाद्र शुक्ल तृतीया को जैन संप्रदाय रोट तीज का त्यौहार बनाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है question number six. Question number six है, किस त्यौहार के अवशेष पर पुस्तकों व वाद्य यंत्रों की पूजा की जाती है? हमें यह बताना है कि कौन सा ऐसा त्यौहार है जिस दिन पुस्तकों और वाद्य यंत्रों की पूजा की जाती है। तो हमारे ऑप्शन है option A Gangaur, option B Holi, option C Basanti Panchami, option D Akshaya Tritiya. Question number six में सही आंसर है ऑप्शन सी बसंतीय पंचमी को पुस्तकों और वाद्य यंत्रों की पूजा की जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इस चैनल पर आपको राजस्थान जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत सरकार ने दो बार परमाणु परीक्षण किस अवसर पर किए थे? तो हमारे ऑप्शन है option A Vyas Purnima, option B Ras Purnima, option C Buddha Purnima, option D Kartik Purnima. Question number seven में सही आंसर है ऑप्शन सी बुद्ध पूर्णिमा। बुद्ध पूर्णिमा के दिन भारत सरकार ने दो बार परमाणु परीक्षण किए थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, देवझूलनी जलझूलनी एकादशी को किस स्थान पर मेला आयोजित होता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Mandpiya Chittorgarh, option B Dhulev Udaipur, option C Arnod Pratapgarh, option D है Mandore Jodhpur. Question number eight में सही आंसर है ऑप्शन ए मंडपिया चित्तौड़गढ़ के अंदर देवझूलनी या जलझूलनी एकादशी को मेला आयोजित होता है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है question number nine. Question number nine है, बैसाख कृष्ण तृतीया के दिन दीघा गवर किस महाराणा के शासनकाल में शुरू हुई थी? हमें यह बताना है जो बैसाख कृष्ण तृतीया के दिन धींगा गवर आती है वह किस महाराणा के शासनकाल में हुई थी। इसमें स्टूडेंट मैं आपको बता दूं दो परसेंट क्वेश्चन में बन रहे हैं, सॉरी दो क्वेश्चन प्रश्न में बन रहे, बैसाख कृष्ण तृतीया को धींगा गवर बनाई जाती है। और साथ ही साथ इसे ही घुमाकर आपसे ये भी पूछा जाता है कि बैसाख धींगा कवर कब बनाई जाती है, तो वह बैसाख कृष्ण तृतीया को मनाई जाती है। लेकिन हमें इस प्रश्न में पूछा गया है कि ये किसके शासनकाल में शुरू हुई थी, तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए राज सिंह, सॉरी हाँ सॉरी हमारे ऑप्शन है option A Raj Singh, option B Jagat Singh, option C Karan Singh, option D Amar Singh. Question number nine में सही आंसर है option C, sorry option D Amar Singh. Amar Singh के शासनकाल में बैसाख कृष्ण तृतीया के दिन धींगा गवर शुरू हुई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, आरटीडीसी के तीज व गणगौर स्टूडेंट इसको वह और नामक होटल किन स्थानों पर है? हमसे यह पूछा गया है कि आरटीडीसी के तीज व गणगौर नामक होटल किन स्थानों पर है, तो हमारे ऑप्शन है option A Jaisalmer, option B है जयपुर, ऑप्शन सी है उदयपुर, ऑप्शन डी है बाड़मेर। क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन बी जयपुर। जयपुर के अंदर आरटीडीसी के तीज व गणगौर नामक होटल स्थित हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, हिजरी संवत का महीना माना जाता है, तो हमारे ऑप्शन है option A Muharram, option B Rajab, option C Zilhijj, option D है रमजान। क्वेश्चन नंबर इलेवन में सही आंसर है ऑप्शन डी रमजान। रमजान के महीने को हिजरी संवत का महीना माना जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मुहर्रम का त्यौहार किस संप्रदाय द्वारा मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मुसलमान, ऑप्शन बी हिंदू, ऑप्शन सी ईसाई, ऑप्शन डी है सिख। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर है ऑप्शन ए मुसलमानों द्वारा मुहर्रम का त्यौहार मनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भगवान शिव का जन्मोत्सव कब मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Phalgun Krishna Trayodashi, option B Chaitra Krishna Ekadashi, option C Jyeshtha Shukla Trayodashi, option D Magh Krishna Ekadashi. Question number thirteen में सही आंसर है ऑप्शन ए फाल्गुन कृष्ण त्रयोदशी को भगवान शिव का जन्मोत्सव मनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से कौन सा त्यौहार सिंधी समाज से संबंधित नहीं है? हमारे ऑप्शन है option A Jhulelal Jayanti, option B Dharti Parv, option C है ऐसुचड़ पर्व, ऑप्शन डी है लोहड़ी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में सही आंसर है ऑप्शन डी लोहड़ी, जो कि सिंधी समाज से संबंधित नहीं है, यह सिख समाज से संबंधित है, यानी कि पंजाबियों द्वारा मनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, करवा चौथ का व्रत कब मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Chaitra Krishna Ekam, option B Kartik Purnima, option C Kartik Krishna Trayodashi, option D है कार्तिक कृष्ण चतुर्थी।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन फिफ्टीन में सही आंसर है ऑप्शन डी कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को करवा चौथ का व्रत रखा जाता है या व्रत का त्यौहार मनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको राजस्थान जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का आकलन काफ़ी शानदार तरीके से कर सकते हैं। हमारे अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भील जनजाति द्वारा मनाया जाने वाला प्रमुख त्यौहार है। तो हमारे ऑप्शन है option A Bhalka Chauth, option B Nidri Navami, option C Bhagoria Holi, option D Gyarsi Rewari. Question number sixteen में सही आंसर है ऑप्शन सी भगोरिया होली, जो कि भील जनजाति द्वारा मनाया जाने वाला प्रमुख त्यौहार है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, गीजगढ़ जयपुर में कादरा बूतरा की सवारी कब निकाली जाती है? तो हमारे ऑप्शन है option A Anant Chaturdashi, option B Roop Chaudas, option C Narsingh Chaturdashi, option D है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में सही आंसर है ऑप्शन सी नरसिंह चतुर्दशी को गीजगढ़ जयपुर में कादरा बूतरा की सवारी निकाली जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, बिना ईसर की गणगौर कहाँ पूजी जाती है? तो हमारे ऑप्शन है option A Nathdwara, option B Bikaner, option C Jaisalmer, option D Jodhpur. Question number eighteen में सही आंसर है ऑप्शन सी जैसलमेर। जैसलमेर के अंदर बिना ईसर की गणगौर पूजी जाती है, जहां पर केवल गणगौर माता की सवारी निकाली जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, तेजा दशमी का त्यौहार कब मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Bhadra Krishna Dashami, option B Shravan Shukla Dashami, option C Bhadra Shukla Dashami, option D Ashwin Shukla Dashami. Question number nineteen में सही आंसर है ऑप्शन सी भाद्र शुक्ल दशमी को तेजा दशमी का त्यौहार मनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हिंदू महीनों की शुरुआत कब से होती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अमावस्या से, ऑप्शन बी कृष्ण पक्ष एकम से, ऑप्शन सी शुक्ल पक्ष एकम से, ऑप्शन डी पूर्णिमा से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में सही आंसर है ऑप्शन ऑप्शन बी कृष्ण पक्ष एकम से हिंदू महीनों की शुरुआत होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, किस अवसर पर भगवान विष्णु की सवारी निकाली जाती है जिसे रेवाड़ी कहा जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Anant Chaturdashi, option B Vaikuntha Chaturdashi, option C Dev Jhulani Ekadashi, option D Nirjala Ekadashi. Question number twenty one में सही आंसर है ऑप्शन सी देव झूलनी एकादशी को भगवान विष्णु की सवारी निकाली जाती है जिसे रेवाड़ी भी कहते हैं। स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में आपको और भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जैसे कि भगवान विष्णु की सवारी को क्या कहा जाता है, तो इसका आंसर रहेगा रेवाड़ी। और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि रेवाड़ी किस भगवान की सवारी के रूप में निकाली जाती है, तो उसका आंसर रहेगा भगवान विष्णु। लेकिन ट्वेंटी वन क्वेश्चन में हमसे जो पूछा गया है वो रेवाड़ी कब निकाली जाती है, तो वो देवझूलनी एकादशी को निकाली जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, वर्ष में दो बार आयोजित होने वाला हिंदू त्यौहार कौन सा है? ऐसा कौन सा त्यौहार है जो वर्ष में दो बार आयोजित होता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Gangaur, option B Dussehra, option C Navratra, option D Basant Panchami. Question twenty two का सही आंसर है ऑप्शन सी नवरात्र। जो नवरात्रा है वह वर्ष में दो बार आयोजित होने वाले हिंदू त्यौहार हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, गणगौर के अवसर पर स्त्रियां कौन सा नृत्य करती है? जब गणगौर का त्यौहार मनाया जाता है तब स्त्रियां कौन सा नृत्य करती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गुल्ला नृत्य, ऑप्शन बी घूमर नृत्य, ऑप्शन सी गेर नृत्य, ऑप्शन डी रतवई नृत्य। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में सही आंसर है ऑप्शन बी घूमर नृत्य गणगौर के अवसर पर स्त्रियां करती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, भैया दूज का पर्व कब मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Kartik Krishna Tritiya, option B Kartik Shukla Ekam, option C Kartik Krishna Ekam, option D Kartik Shukla Dwitiya. Question number twenty four में सही आंसर है ऑप्शन डी कार्तिक शुक्ल द्वितीया को भैया दूज का पर्व मनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, होली का त्यौहार कब मनाया जाता है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए भाद्रपद माह में, ऑप्शन बी कार्तिक माह में, ऑप्शन सी फाल्गुन माह में, ऑप्शन डी चैत्र माह में। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव में सही आंसर है ऑप्शन सी फाल्गुन माह में होली का त्यौहार मनाया जाता है। स्टूडेंट, ये थे आज के हमारे राजस्थान के प्रमुख त्यौहार से टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको डेली राजस्थान जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर सकते हैं। तो student, thank you very much video देखने के लिए।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपनी तैयारी करते रहिए और आप अपनी तैयारी का आकलन क्योंकि स्टडी चैनल पर अपलोड की गई जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से कर सकते हैं। ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई है। साथ ही साथ इनसे क्वेश्चन आने की संभावना आपके एग्जाम में ज़्यादा रहने वाली है।